पंजाब के गुर्दासपुर जिले के बाटला इस्थितिक पटा का फैक्टरी में धमाका होनी से 23 लोगों की मौत हो गई जबकि कई लोग घायल हैं कुछ लोग गंबीर रूप से घायल हैं घायलो को इलाज के लिए अस्पताल में ले जाया गया जहां उनका इलाज चल रहा है मौके पर दमकल भिवाक के कई कर्मी पहुंचे बचार तीम लगतार फसे हुए लोगों को मदद पहुंचाने की कोशिश कर रही है इस घटना पर पंजाब के मुख्यमंतरी कैप्टन अमरेंदर सिंग ने दुख जताया है उन्होंने कहा कि SSP की अभुवाई में राहा तैवन बचाप कर रहे जारी है हासे में मरने वालों को सरकार की ओर से 2 लाक रुपे और घैलों को 50,000 रुपे दिये जाएंगे कि अभुवाई दिये जाएंगे कि अभुवाई दिये जाएंगे देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और लाइक करें